Hello friends, welcome to kajal's Kitchen. आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टाइल पाव भाजी। ये pavbhaji की recipe आपने कहीं नहीं देखी होगी। तो आपकी pavbhaji रेस्टोरेंट स्टाइल नहीं बनती है तो ये वीडियो आपके लिए है। एक बार ये recipe आप ट्राई करके बनाए और आपके घर बनेगी बार बार ये pavbhaji. तो ये वीडियो आपको एंड तक देखना होगा। साथ ही मैं आपको दिखाऊंगी मसाला पाव कैसे बनता है pavbhaji के साथ। तो चलिए हम बनाते हैं pavbhaji. तो यहाँ मैंने तो यहाँ मैंने सब सब्जियाँ ले लिए हैं वॉश करके कट करके। तो यहाँ मैंने लिया है तीन से चार बड़े आलू, एक capsicum, थोड़ा सा फूलगोभी, एक प्याज, एक बैंगन और एक टमाटर और मटर लिए हैं। तो यहाँ हम कुकर में सबको बॉईल करेंगे। तो यहाँ मैंने तीन से चार टेबलस्पून जितना oil लिया है, वन टेबलस्पून जीरा, हाफ टेबलस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबलस्पून हींग और हाफ टेबलस्पून गरम मसाला। सब सब्जियों को इसके अंदर डाल देंगे और टेस्ट अकॉर्डिंग salt डाला है। इसको अच्छे से मिला देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। यहाँ मैंने वन एंड हाफ ग्लास पानी का डाला। कुकर को बंद करके तीन से चार विसल लगा देंगे। तो यहाँ हमने लिया है तीन से चार बड़े टमाटर, दो बड़े प्याज, थोड़ा सा hara dhaniya, चार से पाँच green chilli, अदरक और लहसुन। तो यहाँ हमने hara dhaniya, अदरक और लहसुन और green chilli को क्रश कर लेना है। तो यहाँ हमने क्रश कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा क्रश ऐसे होना चाहिए, बिल्कुल हमें फाइन नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो हमने तीनों को अच्छे से क्रश कर लिया है। तो यहाँ तीन से चार विसल हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि हमारी पूरी सब्जी अच्छे से पक गई है। तो यहाँ हमने एक पैन लिया है, इसके अंदर डालेंगे हम सात से आठ टेबलस्पून जितना oil. Oil आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो यहाँ हमने जो green chilli, लहसुन, अदरक और hara dhaniya की पेस्ट बनाई थी वो डालेंगे और तीस सेकंड के लिए इसे हल्का सा पका लेंगे। और इसमें हम डालेंगे प्याज की प्यूरी जो हमने बनाई थी वो। प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाए बाद में हम डालेंगे one tablespoon red chilli powder, one dhaniya powder, half tablespoon हमने डाला है हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। तो इसे हम अच्छे से मिला देंगे और 30 से 40 सेकंड के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ हमने डाला है जो टमाटर की प्यूरी बनाई थी वो हमें इस स्टेज पर डालना है और अच्छे दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। दो मिनट हो जाने के बाद यहाँ हमारा पूरा ऑयल ऊपर आ गया है। इसी स्टेज में हम डालेंगे जो बॉईल की हुए है वो सब्जियों को और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। यहाँ आपको एक बात ध्यान रखनी है, जो हमने बॉईल की सब्जी है इसका पानी सब निकाल दिया है, बाद में हमें इसमें डालना है। वो पानी हमें बाद में इस्तेमाल करेंगे। यहाँ हमने भाजी प्रेशर से पूरी भाजी को प्रेस करके एक जैसा बना देना है, बिल्कुल इस तरह से। तो आप देख सकते हैं कि हमारी भाजी एक जैसे हो चुकी है। तो थोड़ी नहीं हुई है तो आप थोड़ा सा और इसे मैश कर सकते हैं। इसी स्टेज में हमें जो हमने सब्जियां बॉईल की थी उसका पानी बचा है, ये हम डालेंगे इसके अंदर और इसे कर देंगे परफेक्टली मिक्स, बिल्कुल इस तरह से। यहाँ हमें थोड़ी थिकनेस और लग रही है तो यहाँ हम हाफ कप जितना गर्म पानी ऐड करेंगे। आपको ज़रूरत नहीं है तो आप नहीं डाल सकते हैं और आपको यहाँ थोड़ी और पतली बनानी है तो एक कप जितना आप गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ हम फिर से भाजी प्रेशर की मदद से हम फिर से ऐसे प्रेस कर देंगे और अच्छे से मिला देंगे और इसे तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। तो यहाँ हमें तीन से चार मिनट हो जाए, बाद में हमें फिर से प्रेशर की मदद से हमें प्रेस कर देंगे और आप देख सकते हैं कि हमारी भाजी बनकर एकदम तैयार है। तो यहाँ हम डालेंगे हरा लहसुन लिया है, इसमें हम डाल देंगे। इससे हमारी भाजी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ हम रेस्टोरेंट स्टाइल जैसे pavbhaji बनाने वाले हैं। तो यहाँ हमने एक टुकड़ा बटर का लिया है और वन से टू टेबल स्पून जितना oil लिया है। Tablespoon pav bhaji masala, one tablespoon red chilli powder, half tablespoon dhaniya powder लिया है। यहाँ हमने ग्रीन ऑनियन लिए हैं कटे हुए। तो यहाँ हम इसे तीस सेकंड के लिए पकने देंगे। जो हमने भाजी बनाई है इसके अंदर हम डाल देंगे। आप चाहे तो ये बड़ा पेन में भी आप इस तरह से बना सकते हैं। तो ये हमने बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में pavbhaji बनाई है। और आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। यहाँ हमें थोड़ी सी भाजी ठीक लग रही हो तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो और पतली बना सकते हैं। आप अपने हिसाब से पतली कर सकते हैं। तो यहाँ हमने hara dhaniya और।
लहसुन डाला है। तो यहाँ हमारी भाजी बनकर तैयार है। तो यहाँ हम इसे एक सर्विंग प्लेट में ले लेंगे और हम बनाएंगे मसाला पापड़ कैसे बनते हैं। तो यहाँ हमने थोड़ा सा butter लिया है, हम एक चम्मच जितना oil डालेंगे और hara dhaniya डाला है। इसे अच्छे से मिला देंगे और एक चम्मच जितनी हमने यहाँ भाजी डाली हुई है। तो यहाँ मैंने पाव को इस तरह से बीच में से कट कर लिया था, तो ऐसे डालकर इसे पलटा देना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारी pavbhaji बनकर एकदम तैयार है। तो इसे आप pyaaz और टमाटर के साथ सर्व कर सकते हैं। तो बनी है ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल हमारी pavbhaji. आपको ये recipe पसंद आई है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी है। आपको अच्छी नहीं लगी है तो वो भी आप बताना हमें। तो तब तक मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर।